पवित्रा फसी बड़ी मुसीबत में रानी ने किया रोकी के कहने पर घरवालों को आजाद वाल हम बात कर रहे हैं कलेस टीवी के पॉपलर टीवी सीरियल पिसाशनी के आज की ट्रैक में हमने देखा कि रानी मैंगी से गट बंदन बादने की बात कह रही होती वहीं पवित्रा कपड़े को आग लगा कर उसे बहसम कर देती है पवित्रा के वानर रानी को मंड़ब से ब पवित्रा के लिए परिशान होते हैं रानी रौकी से शादी जल से जल करने की बात कहती है वहीं पवित्रा को रानी किसी के आवाद सुनाई ना देने की बात भी बताती है पवित्रा अपने सपने में रानी को हरा रही होती है वहीं रौकी से रानी पार्या क्रम शुरू कर करने की बात कहती हुई नजर आती है रानी अपने बच्चे के ना होने से पहले तो थोड़ी परिशान होती है वही रानी मैंग्डी पर चिलाती हुई नजर आती है मैंग्डी डर के मारे बहां से भग जाता है वही नाशक एन मौके पर आती है जिसे देखकर सभी परिवार व की बात कहती है वही रानी नाशक को अपनी बातों में फसाने की कोशिश करती है रानी रौकी से फेरे पूरे करके ताकतवर बन जाने की बात कहती है रानी अपने बेटे को भी दाओ पर लगाने के लिए तैयार होती है और अपनी घरवालों को कीड़ा मकोडा तक कहता है और किसी के बाल तक बाका ना कर पाने की बात कह रहा होता है वहीं रानी रौकी की बात को मान लेती है और सभी घरवालों को आज़ात कर देती है रौकी के कहने पर रानी अपने अजगरों को भी मार देती है रौकी पांसी को इश्यारों में समझाने की कोशिश कर रहा होता है। रौकी पवित्रा को रानी के मायजाल से मुक्त करने की बात भी कहता हुआ नजर आता है। वाल अपकमिंग ट्रैक में ये देखना दिल्चस्प होगा। क्या रौकी पवित्रा के साथ फेरे लेने में हो पाए का काम्याब पवित्रा और रौकी कैसे हराएंगे रानी को। आपका अपकमिंग ट्रैक के बारे में क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। टीवी शोस की अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें